मैं बिहार से कोई कार्यक्रम करके और जा रहा था बॉम्बे।
देना भाई मैं तो कह रहा हूँ कि मैं तो कह रहा हूँ सामने सामने दे लेते हैं गाली। मैं तेरे लिए आया हूँ।
जो वैसे तो आप सभी को पता होगा, पावर स्टार Pawan Singh और Khesari lal यादव के बीच एक लंबे समय से घमासान देखा जा रहा है, लेकिन शायद विवाद इतना बढ़ चुका था कि बनारस के मॉल में एक बड़ा घमासान होने वाला था, लेकिन राहत की बात है कि ऐसा नहीं हुआ। लेकिन समय बीता और इसके साथ साथ ही इस पूरे झड़प और विवाद की कहीं कॉल रिकॉर्डिंग वायरल हो रही है तो कहीं मॉल की वीडियो जिसमें कहीं पावर स्टार Pawan Singh के टीम के लोग दिख रहे हैं तो कहीं Khesari lal यादव के टीम के लोग। और ये सारी वीडियो इस समय सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रही है और Bhojpuri फिल्म इंडस्ट्री के बाहर के लोग भी अब ये जान चुके हैं कि शायद Pawan Singh और Khesari lal यादव के जो भोजपुरी के दो बड़े सुपरस्टार्स हैं, इनके बीच शायद अभी कुछ भी ठीक नहीं चल रहा। और लीजिए इन सभी विवाद के बाद फाइनली Dinesh Lal यादव उर्फ Nirahua का एक छोटा सा बयान आया है और उनको भी इस पूरे लड़ाई की खबर उन तक भी पहुंच चुकी है। और Pawan Singh और Khesari lal यादव के बीच जिस लेवल की झड़प हो रही है, शायद Dinesh Lal यादव भी अब इस बात को जान चुके हैं कि Pawan Singh और Khesari lal यादव के बीच अब कुछ भी ठीक नहीं चल रहा। ये विवाद भी काफ़ी आगे बढ़ चुका है। हालांकि Dinesh Lal यादव का साफ बयान है कि Khesari lal यादव और Pawan Singh को मिलकर रहना चाहिए, तो ये Khesari lal यादव के समय समय पर गलत बयान से कहीं ना कहीं पावर स्टार Pawan Singh भी भड़कते हैं और यही वो वजह है जिसकी वजह से Pawan Singh ताव में आके स्टेज शो से कुछ भी बोलते हैं। हालांकि नो डाउट Dinesh Lal यादव ने किसी का पक्ष ना लेते हुए अपनी बात रखी, तो उनका ये भी कहना है कि काफ़ी लोगों की डिमांड है कि Dinesh Lal यादव इस पूरे विवाद के बीच आकर इस पूरे झगड़े को सुलझाए ताकि Bhojpuri फिल्म इंडस्ट्री के दो सुपरस्टार्स इनकी आपसी मतभेद खत्म हो सके। बस क्या लगता है आप सभी को इस पूरे झड़प में Dinesh Lal यादव को बीच में आके इस विवाद को खत्म करवाना चाहिए? कमेंट करके जरूर बताइएगा। और इस वीडियो में इतना ही, और इसके साथ साथ अपनी राय भी जरूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। फिलहाल के वीडियो में इतना ही, मिले नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।